व्रत में कुछ तीखा, चटपटा, नमकीन या साउथ इंडियन स्टाइल कुछ खाने का मन हो रहा है तो आप इस तरह से झटपट वड़ा बनाकर रेडी कर सकते हैं। सिर्फ पाँच से दस मिनट में वड़ा बनकर रेडी होता है। ऊपर से क्रिस्पी बनता है, अंदर से जाली पड़ती है, हल्का सा वड़ा बनकर रेडी होता है। वड़ा बनाने की बहुत ही अनोखी रेसिपी लेकर आई हूँ, तो चलिए रेसिपी देखते हैं। तो सबसे पहले हमें सामा चावल को पीस कर रेडी करना है। तो इसके लिए हमने एक कप इतना सामा चावल लिया है। सामा चावल को हमें अच्छे से साफ़ कर कर लेना है। तो जितना हो सके उतना हमें इसे बारीक पीस कर रेडी करना है। तो अगर आपके पास में इस तरह से सामा चावल का आटा है तो आप वो भी ले सकते हैं, वो भी हमें एक कप लेना है। तो इसे हम इस तरह से पैन में डाल देते हैं। इस समय हमने पैन गैस पे नहीं रखा है, तो जिस कप से हमने सामा चावल लिया है उसी कप से हमें एक कप इतना लेना है छाछ या बटर मिल्क। और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है एक कप इतना पानी। तो एक कप हमने बटर मिल्क लिया है और एक कप हमें पानी लेना है। और साथ ही ऐड करे हूँ कटा हुआ करी पत्ता, जीरा ऐड करे हूँ आधा चम्मच, उसी के साथ मैं अदरक ऐड करे हूँ एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का हमने लिया है। हरी मिर्च लेना है हमें तीन से चार, कटा हुआ हरा धनिया हमने इसमें ऐड किया है। और साथ ही नमक ऐड कर रहे हैं एक चम्मच। और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और चिली फ्लेक्स ऐड करना है एक चम्मच। तो इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए, यानी चावल का आटा अच्छे से घुल जाए, उस समय हमें इसे गैस पर रखना है। इस तरह से इस घोल को हमें डो फॉर्म में लाना है, इसलिए हम इसे गैस पर रखकर चलाएंगे। तो गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर हमें चलाते हुए इसे अच्छे से डो फॉर्म में लेकर आना है। तो इस तरह से चलाते हैं तो इसमें लम्स नहीं बनते हैं और तुरंत से तीन से चार मिनट में ये डो फॉर्म में रेडी हो जाता है, जिससे हमने सामा चावल का जो आटा इसमें यूज़ किया है वो भी पक जाता है। तो इस तरह से हम एक जैसे इसे चलाना है। तो पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और इस तरह से ये होकर रेडी हो चुका है। तो जब इस तरह से हो जाए ना, उस समय हमें क्या करना है, इसे अच्छे से चला लेना है और इस पर कवर कर कर इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर छोड़ना है। उसी के साथ हम चटनी बना लेते हैं। तो एक चौथाई कप हमने लिया है भुनी हुई मूंगफली और साथ ही इसमें ऐड करे हूँ डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, ये भी हमने एक चौथाई कप लिया है। अगर आपके पास फ्रेश कोकोनट है तो वो आप ऐड कर सकते हैं। साथ ही अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा लिया है। उसी के साथ मैं ऐड करे हूँ सूखी हुई लाल मिर्चें। सूखी हुई मिर्चों से या हरी मिर्च से बना सकते हैं। करी पत्ते के दो पत्ते हम ले रहे हैं, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर हो जाता है चटनी का। तो इसे भी हमें ऐड करना है और साथ ही नमक ऐड करना है आधा चम्मच। और उसके साथ हम पानी ऐड करते हैं। एक चौथाई कप से भी हमने कम पानी इसमें ऐड किया है।
एक साथ ज़्यादा पानी डालकर नहीं पीसना है, थोड़ा थोड़ा कर कर पानी हमें डालना है। तो और हमने इसमें पानी ऐड किया था और इस तरह से चटनी बनाकर हमने रेडी की है। तो चटनी पर हम तड़का लगा लेते हैं। तड़का लगाने के लिए पैन में हमने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। तेल जब गर्म हो जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है एक चम्मच इतना जीरा। जीरा अच्छे से फूट जाना चाहिए और इस तरह से जब जीरा फूट जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है लाल सूखी मिर्च। इस तरह से मैंने गैस पे से उतार लिया है जिसे तड़का जले ना, और तिल ऐड किया है एक चम्मच। तो देखिए इस तरह से तड़का हो चुका है। ये तड़का बहुत ही अच्छा लगता है चटनी पर। तो इसे हम हल्का सा मिक्स कर लेते हैं और तिल की वजह से बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर हो जाता है चटनी का। तो इस तरह से चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। और साथ ही हमने वड़ा का जो आटा था उसे हल्का सा ठंडा कर लिया है और जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं बस उसी तरह से हमें आटा गूंद लेना है। इस तरह से आटे पर हमें एक चम्मच इतना तेल डालना है और इसे अच्छे से हाथों से मसल कर हमें गूंद लेना है, जिससे क्या होता है आटा है हाथों पे चिपकता नहीं है और जो हम वड़ा बनाते हैं वो बहुत ही अच्छे से गोल आते हैं, उस पर क्रैक्स नहीं पड़ते हैं। और साथ ही साथ ये वड़ा खाने में बहुत ही हल्के बनते हैं। इस तरह से आटा अच्छे से गूंद लेने से और वड़ा में तेल भी नहीं रुकता है। तो इस बातों का हमें ज़रूर ध्यान रखना है। तो देखिए इस तरह से आटा गूंद कर हमने रेडी कर लिया है। तो अब हमें क्या करना है, हाथों पे ना हल्का सा तेल लगा लेना है और इसके वड़ा बनाना है। तो छोटे-छोटे वड़ा मैं बना रही हूँ, आप चाहो तो बड़े वड़ा भी बना सकते हैं या अगर आपको दूसरे शेप में वड़ा बनाना है तो आप इस तरह से अलग शेप में भी वड़ा बना सकते हैं। पर इस तरह से बनाए हुए छोटे-छोटे वड़ा बहुत ही अच्छे दिखते हैं, दिखने में भी अच्छे दिखते हैं और खाने में भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से हमें वड़ा बना लेना है। देखिए इस तरह से तो छोटू-छोटू वड़ा हमारे बनकर रेडी है। इसी तरह से हमने सभी वड़ा बनाकर रेडी कर लेना है। तो इस तरह से एक कप सामा चावल से 25 से 30 वड़ा बनकर रेडी होते हैं। तो अब हमें क्या करना है, इसे फ्राई कर लेना है। तो फ्राई करने के लिए हमें तेल को पूरी तरह से गर्म कर लेना है और इसमें हमें वड़ा को फ्राई करना है। फ्राई करते समय गैस की फ्लेम हमें फुल पर रखना है। फुल फ्लेम पर हमें इसे फ्राई करना है क्योंकि जो सामा चावल का आटा हमने बनाया है उसे भी हमने कुक किया है, तो इसे कुक करने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। बस जब वड़ा पे कलर चढ़ जाए उस समय हमें इसे निकाल लेना है। तो इस तरह से हमें इसे फ्राई कर लेना है और डालने के बाद तुरंत ही नहीं पलटना है। जब इस पर हल्का सा कलर चेंज होता दिखे उस समय हमें इसे पलट लेना है। ये वड़ा तेल में जाकर फूटता नहीं है और जिस तरह से दाल का वड़ा बनता है ना, बस उसी तरह से ये वड़ा बनता है। तो देखिए इस तरह से हमें इसे फ्राई कर लेना है।
वड़ा को ज़्यादा डार्क कलर आने तक फ्राई नहीं करना है, इसका हल्का सा कलर चढ़ जाए उस समय हमें वड़ा को निकाल लेना है। तो देखिए इस समय परफेक्ट है वड़ा, तो हम इसे निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से हमें सभी वड़ा को फ्राई कर कर रख लेना है। इस तरह से बनाया हुआ Sama chawal vada खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप देख सकते हो ऊपर से कितना क्रिस्पी दिख रहा है और बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आता है। हल्का सा ये वड़ा खट्टा लगता है तो चटनी के साथ बहुत ही अच्छा जाता है। तो कुरकुरा वड़ा बनकर रेडी हो चुका है। उसी के साथ हमारी चटनी बनकर भी रेडी हो चुकी है। तो एक वड़ा को हम तोड़कर देख लेते हैं। तो देखिए अंदर से ये वड़ा किस तरह से बना है, तो अंदर से बहुत ही अच्छा वड़ा बना है। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नई।